उत्तरकाशी के सिलक्यारा सुरंग में फंसे बिहार के 5 मजदूर सुरक्षित वापस अपने घर लौट आए हैं। ऐसे में Rohtas के रहने वाले Sushil Sharma भी एक हैं जो 17 दिन तक टनल में फंसे रहे, जिसके बाद रेस्क्यू कर उन्हें 41 मजदूरों के साथ सकुशल बाहर निकाला गया। बता दें कि मजदूर Sushil Sharma जैसे ही तिलौथू स्थित चंदपुरा अपने पैतृक गांव पहुंचे, उन्हें देखने के लिए भारी भीड़ उमड़ पड़ी। गांव के लोगों ने ढोल नगाड़े के साथ उनका स्वागत किया, तो वहीं उन्हें देखने और गले लगाने के लिए गांव के लोग बेताब हो उठे। मजदूर Sushil Sharma के गांव लौटने की जानकारी मिलने पर स्थानीय अधिकारियों का दल भी उनके स्वागत में पहुंचा। इसके बाद प्रखंड कार्यालय ले जाकर उन्हें फूलों की माला पहनाकर भव्य स्वागत किया। इस दौरान श्रम विभाग के अधिकारी और बीडीओ भी मौजूद रहे। टनल से लौटे Sushil Sharma के चेहरे पर भाव अब भी उस मंजर को गवाही दे रहे थे। वो बताते हैं कि उन्होंने आस छोड़ दी थी। 18 घंटे बाद जब ऑक्सीजन मिली तो जिंदगी की उम्मीद बनी।
अच्छा महसूस हो रहा है जो अपने घर हम लौट आए।
टनल के अंदर कैसा महसूस हो रहा था, क्या आप लोगों के दिमाग में चल रहा था?
टनल के अंदर में जो 18 घंटा का जो हम लोग का ज़िंदगी बिताए हैं, उसमें हम लोग को अनुमान नहीं था कि हम लोग बाहर निकल पाएंगे। तो 18 घंटा के बाद ही हम लोग को बाहर से कुछ सपोर्ट मिला था ऑक्सीजन का। ऑक्सीजन मिलने के बाद ही हम लोग को अनुमान लगा कि नहीं, अब हम लोग बच जाएंगे। और तो आज निकले आज तो मतलब 20 दिन 25 दिन महीना दिन के बाद निकले, पर निकलेंगे ज़रूर।
अपने स्तर से भी कुछ प्रयास आप लोग के द्वारा किया जा रहा था?
नहीं, हम लोग को अंदर से प्रयास नहीं हम लोग किए हैं। अंदर का कंडीशन बहुत ख़राब था। अगर हम लोग अंदर से प्रयास करते और अंदर ही तरफ गिरता है, जैसे कि डाउन साइड था वो।
क्या हुआ था अचानक इस तरह के हादसा हो गया?
ना अचानक जैसे आपदा उपदा आता है ना, वैसे ही हम लोग तो 2 किलोमीटर आगे में काम कर रहे थे। और जो घटना हुआ है आपको 150 पे हुआ है, मतलब फर्स्ट टाइम हुआ है। तो वो चीज़ का हम लोग को जानकारी भी नहीं था। दूसरा आदमी जो अंदर फंस गया था वो हम लोग को जाके बताया कि ऐसा ऐसा प्रॉब्लम हो गया। तो हम लोग आके देखा तो पूरा पैक था।
बाहर से किसी तरह का संपर्क भी नहीं हो पा रहा था।
नहीं,
तो क्या मतलब कैसे बिताए उस पल को, मतलब अंदर में जो भी व्यक्ति थे आपस में किस तरह से कंडीशन था आप लोग का?
तो हम लोग पहले अपना ऑक्सीजन के लिए जो बाहर से पाइपलाइन है, एक फ्रेश पानी जाता है, दूसरे से कचरा बाहर निकलता है। तो हम लोग दोनों पानी का कनेक्शन खोल दिए अंदर में। अंदर में जब कनेक्शन खोले तो हम लोग का बाहर से पानी नहीं आ रहा था फ्रेश। तो हम लोग के मालूम चला कि नहीं, बाहर वाला भी खोल दिया है, जिससे हम लोग को ऑक्सीजन आएगा। तो ऑक्सीजन हम लोग के पास करीब 18 घंटा के बाद ऑक्सीजन हम लोग कंप्रेसर द्वारा ऑक्सीजन मिला। और 1-1.5 घंटा के बाद हम लोग का थोड़ा सा मुरही मिला खाने के लिए। तब लोग लगभग 10 दिन मुरही और चना पे हम लोग जिंदा रहे।
और पीने के लिए?
पीने के लिए वो अंदर में जो पानी केमिकल वाला है जो पहाड़ से गिर रहा है, वही पानी पिए।
नीचे कीजिए।
सरकार द्वारा काफ़ी प्रयास किया गया, सरकार को लेके क्या कहेंगे?
उत्तराखंड का सरकार हम लोग के लिए बहुत मदद किया। एनडीआरएफ की टीम और एसडीआरएफ की टीम पर हम लोग का जो नवयुगा इंजीनियरिंग कंपनी का जो मेंबर लोग हैं सब हम लोग का बहुत बहुत अथी किए हैं, मदद किए हैं।
जो
जो नाइट डे मिलकर पूरा हम लोग का निकालने में मदद किए हैं।
आप लोग जो पूरे लोग जो व्यक्ति थे आपस में कैसे कोऑर्डिनेशन चल रहा था, कैसे दिन काट रहे थे, रात कैसे काट रहे थे, कैसे महसूस हो रहा था कि रात
एक दूसरे का हम लोग सपोर्ट करें, कोई अगर टेंशन में हो गया तो उसको हम लोग संभाल देते हैं, अगर हम लोग हो गए तो कोई दूसरा कर रहा है, मतलब एक दूसरे से मिलजुल के हम लोग रह रहे थे, एक दूसरे का हौसला बनाए रखे थे।
समय व्यतीत कैसे, समय कैसे व्यतीत कर रहे थे? उसमें ना नेट काम कर रहा था ना कुछ, आखिर
ऐसे मतलब नेट उट तो काम नहीं कर रहा था, पर हम लोग एक हफ्ता 10 दिन के बाद में हम लोग का चार्जिंग सिस्टम आ गया, खाना भी आने लगा, तो अपना सब मोबाइल में कोई खेल रहा है, कोई गेम खेल रहा है, कोई पिक्चर देख रहा है।
सहायता कितने दिन के बाद मिली?
सहायता में 18 घंटा के बाद में मिलने लगा।
18 घंटे के बाद।
भोजन वगैरह कैसे पहुंच पा रहा था आप लोग के पास?
भोजन सिर्फ हम लोग 10 दिन गुजारे सिर्फ मूढ़ी और चना किशमिश पे। 10 दिन के बाद ही हम लोगों को खाना मिला।
टनल के आसपास के लोग कह रहे थे कोई एक मंदिर था वहाँ पर जिसके चलते घटना घटी, जिसको हटा दिया गया था।
अच्छा,
इस पर आप लोग कुछ जानकारी मिला?
नहीं सर, ये गलत बात है। वो जो बोला जा रहा है ना, ऑलरेडी वो कंपनी अपना से बनाया है।
बाद में आपके जो सुपर इंजीनियर थे वो अमेरिका से आए थे, उन्होंने पहले पूजा पाठ किया तब टनल की लगा के अब आस खुल गई है।
वो जो मंदिर हम लोग को बनाया था ना, तो ऑलरेडी वो विश्वकर्मा पूजा के दिन, वो मतलब 2018 की बात है, तो हम लोग बना के वही जगह पर रखा था पहले।
हाँ हाँ।
तो उसके बाद में बाहर साइड में हम लोग को पुल आया था, पुल बनाने का, तो पुल के लिए वो पहाड़ को कटिंग करना था, तो वही मंदिर हटा के उन लोग अंदर में रख दिए।
हम्म।
बस यही बात है। फिर उसके बाद में तो बाहर में लाया गया था।
बाहर में बहुत सारी खबरें चल रही थी, आप लोग को जानकारी मिल रहा था कि बाहर क्या चल रहा है?
जैसे कि
ये सब हम लोग कुछ
कोई जानकारी नहीं है।
मंदिर को बहुत बड़ा मुद्दा बनाया गया है कि इसमें है योगदान।
नहीं मिल रहा था। वो जो बौखनाथ बाबा के जो मंदिर के बात हो रहा है ना, तो हम लोग जहाँ काम करें टनल के पास, वो टनल करीब 10-12 किलोमीटर ऊपर हाइट में है।
हाँ। हम्म। ऊपर में है वो।
टनल से घर तक का सफ़र कैसा रहा?
हम लोग तो कुछ मालूम ही नहीं चल रहा था।
नहीं, घर तक का सफ़र, यहाँ तक।
जैसे हम लोग टनल से अंदर बाहर निकले, तुरंत वहाँ पर एसडीआरएफ के टीम थे, डॉक्टर लोग थे, सब तुरंत वहीं पर चेकअप किए। तुरंत हम लोग एम्बुलेंस बैठा के चिन्याली रोड है वहाँ पर सरकारी हॉस्पिटल, तो लोग वहाँ पर ले गए। तो वहाँ पर रात भर हम लोग को रखे। वहाँ पर धामी जी आए, हम लोग से मुलाकात भी किए, जो उनको मुआवजा देना था वो दिए। उसके बाद जो चिनूक हेलीकॉप्टर है सेना का, उससे हम लोग को भेजा गया एम्स हॉस्पिटल।
एम्स हॉस्पिटल में हम लोग का 24 घंटा हम लोग रुके, वहाँ पर हम लोग का इलाज हुआ। उसके बाद में कुछ पटना के अधिकारी लोग गए, तो वहाँ से रिलीज करा के हम लोग दिल्ली बाई रोड ट्रेवलर से ले गए और उसके बाद वहाँ से हम लोग फ्लाइट से पटना लाए। पटना से भी ट्रेवलर द्वारा हम लोग के यहाँ तक लेकर आए।
माननीय प्रधानमंत्री जी भी आप लोग से फोन से बात किए थे, क्या बोले आप लोग से, क्या चर्चा हुई?
हाँ, बात किए थे, कंफ्रेंस किया था।
वहीं श्रम विभाग से पहुंचे अधिकारियों ने बताया कि बिहार सरकार की तरफ से उन्हें श्रम कार्ड दिया गया है और पीएम विश्वकर्मा योजना के लिए जल्द ही रजिस्ट्रेशन कराया जाएगा।
एक्चुअली जब ये लोग फंसे थे टनल में तो यहाँ से किसी ने हमको फ़ोन किया था कि ऐसा ऐसा मामला हो गया है। फिर मैं इनके घर पे रात में आया और इनके पिताजी और इनके और परिवारजनों से मेरी बातचीत हुई। मैंने कहा कि सरकार के स्तर पर तकनीकी जो प्रयास है वो हो रहा है, वो जल्दी वापस आ जाएंगे, आप लोग हिम्मत रखें। और चूँकि इन लोगों की बातचीत हो रही थी, इनके भाई साहब वहाँ गए हुए थे, तो दिलास हम लोग को पूर्ण उम्मीद था कि ये लोग सकुशल वापस आएंगे। और हम लोग ईश्वर से भी प्रार्थना कर रहे थे, क्योंकि जब सारा तंत्र फेल हो जाता है तो हम लोग कहते हैं कि भाई ईश्वर ही मालिक है। और लास्ट में देखिए कि सारी मशीनें फेल हो रही थी, फिर बाद में जो है हमारे जो मजदूर थे जो रैट माइनिंग करते हैं, उनके सहायता से ये लोग सकुशल वापस आए। अभी जैसे आप लोग देख रहे होंगे कि इनका जो चेहरा है, मतलब ये खुशी में मतलब इतने खुश हैं कि भाव विभोर हैं, मतलब वो एक्सप्रेस नहीं हो पा रहा है। तो अभी अपने घर परिवार में जाएंगे, सो अच्छे से रहेंगे। और जो भी सरकार का योजना है, जैसे अभी श्रम कार्ड हम लोगों ने अभी तुरंत प्रखंड से बना करके दे भी दिया है, बाकी पीएम विश्वकर्मा योजना में हम लोग इनका रजिस्ट्रेशन करा देंगे। और भी जो लोग होंगे यहाँ पे वो जो इंटरेस्टेड है वो भी करा सकते हैं, लेकिन अभी इनको हम लोग प्राथमिकता देंगे और इनके सुखमय और अच्छे भविष्य की कामना करते हैं। धन्यवाद।
किस तरह से लग रहा है सर, खुशी क्या बात है?
हाँ हाँ, बहुत खुशी है और मैं भी संयोग से इसी ज़िला का वासी हूँ। मेरा अनोखा घर है, तो हमको बहुत स्नेह था कि अच्छा से आ जाए और हमको पहुंचाने का जिम्मेदारी मिला, तो बहुत अच्छा से हम लोग पटना से लेकर के आप तक के लाए हैं। हाँ?
सर,
क्या इनको क्या क्या फायदा होगा सर, क्या क्या श्रम विभाग?
इनको जो लेबर डिपार्टमेंट की तरफ से ये कार्ड दिया गया है, इस कार्ड में अनेकों फ़ायदा है और इनको और भी कोई समस्या आएगी तो इनको हमारे जो लोकल अफसर हैं हर तरह से मदद करेंगे। और हमारा ऑफिस डालमिया नगर में जो जिला का है वहाँ भी है। किसी भी तरह की लेबर क्या समस्या हो तो हम लोग का वहाँ से निदान किया जा सकता है हम लोग की तरफ से।
परिवार के लिए भी कुछ विशेष।
परिवार के लिए अभी ये सब परिवार के लिए ही है, इसमें पूरा परिवार के लिए है हम लोग ला पाए हैं।
हाँ, अभी योजना बताया गया था ना अभी।
परिवार के लिए ही है। इसमें पूरा डिटेल्स तो अभी बता दिया गया, इसमें सब कुछ है।
हाँ, ठीक।
ठीक ठीक।
मतलब एक लेबर कार्ड बनने से बच्चे के जन्म से लेके और अंतिम जो समय होता है वहाँ तक इसमें सारी सुविधा दी जाती है।
जन्म से लेकर।
बच्चा होता है, बच्चा को मातृत्व लाभ, पितृत्व लाभ, उसके बाद उसके एजुकेशन में, उसके बाद उसके शादी में, बहुत तरह का औजार खरीदने के लिए सारी समस्या का निदान हमारे लेबर भाइयों के लिए इसमें है। और आगे भी जिनको हमारे लेबर हैं वो हमारे श्रम प्रवर्तन पदाधिकारी स्थानीय हैं, इनसे संपर्क कर सकते हैं और आगे का काम कर सकते हैं।
वहीं 17 दिन तक टनल में फंसे रहने के बाद वापस अपने पैतृक घर लौटने पर Sushil Sharma के परिजनों ने आप बीती बताते हुए सरकार का धन्यवाद दिया।
है। हम लोग बहुत देवता देवी से प्रार्थना कर रहे थे और सरकार के बहुत धन्यवाद हम देते हैं कि हमारे बेटे को सही सलामत घर पहुंचा दिए।
जब खबर मिला कि आपके बेटे फंस गए हैं।
खबर तो 2 रोज के बाद हम लोग को मिला है। 2 रोज के बाद मिला, तब हम अपने लड़के को, बड़े लड़के को हम भेजे यहाँ से। तब उन्हीं के द्वारा धीरे धीरे समाचार मिलने लगा कि ऐसा ऐसा बात हो रहा है, काम हो रहा है। यही तो हम लोग सूचना मिल रहा था।
जब फंसे तो उस पल आप लोग कैसा महसूस हो रहा था आप लोगों को?
बहुत महसूस के खाना हम लोग के थोड़ा खिया रहा था कि हम लोग खाना खाते थे, ऐसे ही गोड़ हाथ पटा कर रोना धोना ऐसे ही चालू था।
आज अब कितना खुशी हो रहा है?
अब बहुत खुशी है, बहुत खुशी है। सरकार के धन्यवाद देते हैं। बहुत खुशी है कि सही सलामत घर पर हमारे बेटा पहुँच।
बता दें कि अलग अलग राज्यों के 41 मजदूरों के साथ बिहार के 5 मजदूर भी 17 दिनों तक उत्तरकाशी टनल में फंसे रहे। पटना पहुंचने के बाद अधिकारियों की देखरेख में राज्य से सभी श्रमिकों को उनके पैतृक गांव पहुंचाया गया है। पंजाब केसरी टीवी के लिए Rohtas से मिथिलेश कुमार की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।